हे गाइस चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाए ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को।
सो गाइस क्या आप भी लेना चाहते हैं घर बैठे अपने मोबाइल फोन से पूरे पांच लाख रुपए तक का loan कोविड 19 की वजह से? अगर आपके घर में आ गई कोई मेडिकल इमरजेंसी, शादी के लिए आपको पैसे की जरूरत है या फिर आप अपने बंद कारोबार को स्टार्ट करने की सोच रहे हैं, लेना चाहती है loan, समझ नहीं आ रहा कहां पर loan के लिए अप्लाई करें, तो गाइस ये वीडियो पूरा देख लेना, वीडियो की बिल्कुल मत करना, क्योंकि आपका भाई आपके लिए यहाँ पर एक ऐसी ट्रस्टेड कंपनी लेकर आया जहां पर आप loan अप्लाई कर सकते हैं पूरे 5 लाख रुपए तक का, बहुत ही कम डॉक्यूमेंट्स और बहुत ही कम interest पर आपको यहाँ पर loan मिलने वाला है। अगर आप लेना चाहते हैं loan, इंस्टेंटली आपका loan यहाँ पर अप्रूव हो जाएगा। तकरीबन 1 से 2 घंटे के अंदर loan अमाउंट आपके बैंक के अंदर आपको मिल भी जाएगी। loan लेने के लिए आपको इस वीडियो को लाइक करना होगा। अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूले ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस देखते हैं कौन सी कंपनी जहां पर आप ले सकते हैं पूरे 5 लाख रुपए तक का loan घर बैठे। चलिए शुरू करते हैं। गाइज अगर आप 5 लाख रुपए तक का loan लेना चाहते हैं, एक लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आपने उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी और वेबसाइट का नाम है Wisfin डॉट कॉम। Wisfin एक ऐसी थर्ड पार्टी कंपनी है जहां पर अगर आप loan के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका loan 100% अप्रूव हो जाएगा। अप्रूवल एक बार मिलने के बाद तकरीबन एक दिन के अंदर अंदर आपकी loan अमाउंट आपके बैंक के अंदर आपको मिल भी जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं Wisfin वेबसाइट मैंने यहाँ पर ओपन कर रखी है और वेबसाइट का जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। आप यहाँ पर loan ले सकते हैं जिसमें आप personal loan, home loan, car loan ले सकते हैं। म्यूचुअल फंड आप यहाँ पर ले सकते हैं। ऊपर अगर आप यहाँ पर देखें, डिजिटल गोल्ड में आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सिबिल स्कोर आप यहाँ पर फ्री में अपना चेक कर सकते हैं। अगर मैं आपको नीचे दिखाऊं, यहाँ पर देख लीजिए, मान लीजिए आपके घर में कोई मेडिकल इमरजेंसी आ गई, आपको किसी भी पर्सनल जरूरत के लिए पैसे की जरूरत है, तो आप यहाँ पर personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ये बोले कि भाई हमारे जो 18 ऐसे बैंक है, हमारे पार्टनर बैंक, जो आपको loan दे देंगे। यानी Wisfin के साथ जो पार्टनर बैंक है वो इंडिया के अंदर जो ट्रस्टेड बैंक है वो बैंक इनके साथ है। अगर आप यहाँ पर loan के लिए अप्लाई करते हैं तो वही बैंक आपको loan देने वाले हैं। होम loan के लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। कैंसर इंश्योरेंस आप यहाँ पर ले सकते हैं। क्रेडिट कार्ड अगर आप लेना चाहते हो तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। डिजिटल गोल्ड ले सकते हैं और म्यूचुअल फंड आप यहाँ पर ले सकते हैं। ठीक है, अगर मैं आपको इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर दिखाऊं तो गाइस यहाँ पर सबसे अच्छी बात जो है वो ये कि आप यहाँ पर फ्री में अपना सिबिल स्कोर चेक कर सकते हैं, वो भी व्हाट्सएप के जरिए। जी हाँ गाइस, अगर आप जो है Wisfin में सिबिल स्कोर अपना चेक करना चाहते हैं, वैसे मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले आपको यही बताऊंगा कि आपने यहाँ पर सिबिल स्कोर किस तरीके से अपना चेक करना है, क्योंकि अगर आपको ये नहीं पता होगा कि हमारा सिबिल स्कोर कितना है तो आज के टाइम पे सभी फाइनेंस कंपनी और सभी बैंक आपका सिबिल स्कोर जरूर देखते हैं। ठीक है, बहुत ऐसे मेरे भाई जिनको ये नहीं पता कि सिबिल स्कोर होता क्या है, तो गाइस मैं आपको यहाँ पर बता दूं, सिबिल स्कोर वो होता है जिसको देखकर कंपनियां आपको loan देती है। कैसे चेक करना वो मैं आपको यहाँ पर अभी बता देता हूँ। सकते हैं गेट इट फ्री पर जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने जो पेज ओपन होगा वो कुछ इस तरीके से होने वाला है, ठीक है। फ्री में सिबिल स्कोर चेक करने के लिए आपको जो फॉर्म दिखाई दे रहा है आपको ये फिल करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बोल रहे हैं कि भाई 12 महीने के लिए एब्सोल्युटली फ्री है, दो मिनट के अंदर आप यहाँ पर अपना सिबिल स्कोर चेक कर सकते हैं। सिबिल स्कोर चेक करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, सबसे पहले आपका फर्स्ट नेम लास्ट नेम डाल देना है जो आपके पैन कार्ड के अंदर हो, ठीक है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर डाल देना है, आपका जेंडर आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, पैन कार्ड का नंबर आपको यहाँ पर डाल देना है, आपकी नेट मंथली इनकम कितनी है आपने यहाँ पर वो डाल देनी है। एम्प्लॉयमेंट स्टेटस में आपको यहाँ पर ये बताना है कि आप सैलरीड हैं या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड, आपकी कंपनी का नाम आपको यहाँ पर बताना है। कॉन्टैक्ट डिटेल में आपको यहाँ पर ईमेल आईडी डाल देनी है, मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डाल देना है। नीचे आपको यहाँ पर ये पूछ रहा है कि भाई अपना जो सिविल स्कोर है आप ये क्यों चेक करना चाहते हैं, क्या आप personal loan लेना चाहते हैं, होम लोन लेना चाहते हैं, गोल्ड लोन लेना चाहते हैं, फिर क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना चाहते हैं। इनमें से अगर आपको कुछ भी अप्लाई करना है, चाहे होम लोन चाहे personal loan, उस पर आपने सिंपली क्लिक कर देना है, ठीक है। और उसके बाद जो है आपने सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे, सबमिट करने के तुरंत बाद आपका जो सिविल स्कोर है वो आपके सामने आ जाएगा कुछ इस तरीके जैसा आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, सात सौ पिछहत्तर यानी एक्सीलेंट है। अब बात आती है यहाँ पर कि सिविल स्कोर कितना होना चाहिए। देखिए गाइज, अगर आप किसी भी प्राइवेट फाइनेंस कंपनी या फिर किसी भी बैंक के अंदर loan apply करना चाहते हैं तो बैंक आपका स्कोर देखता है और स्कोर आपका कम से कम 700 होना चाहिए। अगर आपका सिबिल स्कोर 700 से 600 के बीच है तो आपके जो लोन मिलने के चांस होते हैं वो तकरीबन 40% होते हैं। अगर आपका सिबिल स्कोर 700 से ऊपर जाता है 800 तक, तो समझ लीजिए आपके चांस हो जाते हैं 80%। लेकिन अगर 800 से 900 के बीच आपका सिबिल स्कोर होता है तो आपके चांस हो जाते हैं 95% लोन मिलने के। तो ये होता है सिबिल स्कोर। तो गाइस सबसे पहले आपको Wisfin पर जाकर अपना फ्री में सिबिल स्कोर चेक कर लेना है। जब आप अपना फ्री में सिबिल स्कोर चेक कर ले, उसके बाद आपको यहाँ पर ये चूज करना है कि आप क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना चाहते हैं, होम लोन लेना चाहते हैं या फिर personal loan लेना चाहते हैं। मैं आपको यहाँ पर personal loan के बारे में बताने वाला हूं, तो चलिए हम चेक रेट्स पर क्लिक करते हैं। जैसे चेक रेट्स पर क्लिक करते हैं, पेज हमारे सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पर आपको जो है फॉर्म फिल करना है personal loan लेने के लिए। ये फॉर्म कैसे फिल करना मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। पहले अभी यहाँ पर आपको बताऊंगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होती है अगर आप लेना चाहते हैं Wisfin से personal loan, और डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपको यहाँ पर क्या देने होंगे। तो गाइज अगर हम बात करें यहाँ पर personal loan लेने के लिए एलिजिबिलिटी क्या होती है, तो गाइज यहाँ पर ये बोले कि मंथली इनकम आपके पास रेगुलर आनी चाहिए, आपकी उम्र कम से कम 21 से अट्ठावन साल के बीच होनी चाहिए, मंथली एक्सपेंस आप कर रहे होने चाहिए, ठीक है, ज्यादा नहीं होना चाहिए आपका। इसके अलावा आपका अगर कोई अदर लोन चल रहा है तो वो भी आपको यहाँ पर बताना होगा। क्रेडिट हिस्ट्री आपकी अच्छी होनी चाहिए, जैसे कि मैं आपको बोला था सिबिल स्कोर आपका अच्छा होना चाहिए। जॉब स्टेबिलिटी में यहाँ पर ये बोले भाई पिछले दो साल से आप उसी जगह पर काम कर रहे होने चाहिए जहां पर आप काम करते हैं, ठीक है। रिलेशनशिप विद लैंडर के साथ अच्छे होने चाहिए आपके, ठीक है। ये है इसकी एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया।
अब बात यहाँ पर यह आती है कि अगर आप Wisfin में loan के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको ये loan कौन देने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Wisfin के जो पार्टनर फाइनेंस कंपनी और बैंक है वो यहाँ पर आपको नीचे दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आईडीएफसी फर्स्ट बैंक हो गया, क्लिक्स हो गया, एचडीएफसी बैंक हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, ठीक है, बजाज फाइनेंस हो गया, कोटेक हो गया, इंडसइंड बैंक हो गया, टाटा कैपिटल हो गया। यानी आपको यहाँ पर जो भी ट्रस्टेड बैंक और ट्रस्टेड फाइनेंस कंपनी है वो कंपनी आपको यहाँ पर दिखाई देने वाली है जिनसे आपको loan मिलने वाला है। आप यहाँ पर अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं। अगर आप ये जानना चाहते हैं क्या हम एलिजिबल होते हैं loan लेने के लिए या नहीं, तो आपने यहाँ पर क्या करना है, अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर लेना है। यहाँ पर आपको डालना है कि भाई मैं जितनी ईएमआई दे सकता हूँ, मान लीजिए आप देना चाहते हैं चार हजार रुपए की ईएमआई, यानी आप चार हजार से ऊपर की ईएमआई नहीं दे सकते हैं, तो आपने यहाँ पर चार हजार ईएमआई डाल देनी है। और आपको यहाँ पर डालना है पर मंथ फॉर नेक्स्ट, कितने साल तक के लिए आप जो है मतलब इस loan ईएमआई को दे सकते हैं, तो आपने यहाँ पर वो डाल देना है। मान लीजिए हम दो साल डाल देते हैं और चेक माई एलिजिबिलिटी पर क्लिक करेंगे तो गाइस हमारे सामने जो पेज ओपन होगा उसके अंदर यहाँ पर ये बोले भाई तिरासी हजार तीन सौ ग्यारह रुपए के loan के लिए आप एलिजिबल हैं। आप यहीं के यहीं loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एम्प्लॉयमेंट स्टेटस आपने डाल देना है, मंथली इनकम डाल देनी है, सीट डालनी है, गेट क्यूटो पर आपने क्लिक करना होगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्पेशल ऑफर कर रहा है एचडीएफसी बैंक, जो आपको दस पॉइंट निन्यानवे परसेंट पर एनम के interest पर loan दे रहा है, जिस पर प्रोसेसिंग फीस लेगा जीरो पॉइंट निन्यानवे परसेंट जितना भी loan आप लेते हैं। ठीक है गाइज, आप यहाँ पर कंपेयर भी कर सकते हैं वो बैंक जिससे आप loan लेना चाहते हैं। मान लीजिए आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से loan लेना चाहते हैं तो आपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। loan अमाउंट आपको यहाँ पर चूज कर लेनी है, जितना loan आपको चाहिए, मंथली इनकम आपने डाल देनी है। कंपेयर interest रेट पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो उस बैंक के जितने भी interest रेट लगने वाला है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा, ज्यादा है या कम है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इसके अलावा उससे कम अगर किसी और बैंक का interest रेट है वो भी आपको नीचे यहाँ पर दिखाई देगा। अगर आप कंपेयर नहीं करना चाहते तो आपको यहाँ पर लोअर interest रेट वाले जो बैंक है 2020 में वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देने वाले हैं। जैसे यस बैंक का अभी जो है 2020 में सबसे कम interest पर loan दे रहा है, 20 लाख तक का loan दे देगा दस पॉइंट निन्यानवे परसेंट पर एनम के interest पर। दूसरे नंबर पर एचडीएफसी बैंक है जो आपको दस पॉइंट पिछहत्तर परसेंट पर एनम के interest पर loan दे सकता है। ठीक है, चलिए बात करते हैं documents की। loan लेने के लिए आपको यहाँ पर क्या documents देने होंगे वो भी आप यहाँ पर थोड़ा समझ लीजिए। देखिए गाइस, सैलरीड है अगर आप तो आपको यहाँ पर अलग तरीके से documents देने होंगे, और अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड है तो आपको यहाँ पर अलग तरीके से documents देने होंगे। मैं पहले यहाँ पर सैलरीड के लिए बताने वाला हूँ। अगर आप एक सैलरीड एम्प्लॉय है तो आपको यहाँ पर आइडेंटिटी प्रूफ में PAN card, voter ID card, Aadhaar card, passport, driving licence, इनमें से आपको यहाँ पर कोई भी एक documents देना होगा। रेजिडेंस प्रूफ में आपको यहाँ पर voter ID card, Aadhaar card, passport, driving licence, electricity bill और टेलीफोन बिल, इनमें से आप यहाँ पर भी कोई एक दे सकते हैं।
इनकम प्रूफ में आपको यहाँ पर सैलरी स्लिप देनी होगी पिछले तीन महीने की, बैंक स्टेटमेंट देनी होगी तीन महीने की, ठीक है। रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको यहाँ पर देने होंगे। कुल मिला के बात यह है, अगर आप एक सैलरीड है तो आपको यहाँ पर केवल Aadhaar card, PAN card, salary slip और पिछले तीन महीने की बैंक स्टेटमेंट और दो फोटो ये देने हैं loan लेने के लिए। अगर मैं बात करूं सेल्फ एम्प्लॉयड की, अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड है तो आपको यहाँ पर आइडेंटिटी प्रूफ में PAN card, voter ID card, Aadhaar card, passport, driving licence, इनमें से आप यहाँ पर कोई भी एक दे सकते हैं। रेजिडेंस प्रूफ में आपको voter ID card, passport, driving licence, electricity bill, telephone bill कोई एक दे सकते हैं। ऑफिस एड्रेस प्रूफ आपको यहाँ पर देना होगा, जिसमें electricity bill, landline bill, GST और वैट रजिस्ट्रेशन, इनमें से आप यहाँ पर कोई एक दे सकते हैं। इनकम प्रूफ में आपको यहाँ पर सैलरी स्लिप तीन महीने की देनी होगी, बैंक स्टेटमेंट तीन महीने की देनी होगी, रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको यहाँ पर देने होंगे। यानी कुल मिला के बात यह है, अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड है तो आपको यहाँ पर Aadhar Card, पैन कार्ड, आपको यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बिल या फिर वैट रजिस्ट्रेशन या फिर जीएसटी, इनमें से आपको यहाँ पर कोई एक देना होगा। और सैलरी स्लिप देनी होगी पिछले तीन महीने की, तीन महीने की बैंक स्टेटमेंट आपको यहाँ पर देनी होगी, दो फोटोग्राफ आपको देने होंगे। डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर ये देने हैं अगर आप Wisfin में loan के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो गाइज मैंने आपको यहाँ पर सिबिल स्कोर बता दिया किस तरीके से सिबिल स्कोर चेक करना है, मैंने आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स बता दिए, डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर क्या देने हैं। चलिए आप देखते हैं loan आपने किस तरीके से अप्लाई करना है। loan अप्लाई करने के लिए सबसे ऊपर आपको जो फॉर्म दिखाई दे रहा है आपने इसको फिल करना होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर यह सिलेक्ट करना है कितना loan अमाउंट आप लेना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट स्टेटस में सिलेक्ट करना है कि आप सैलरीड या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड, ठीक है। उसके बाद आपको मंथली इनकम यहाँ पर डाल देनी कितनी आपकी मंथली इनकम है। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पर आपकी सिटी सिलेक्ट कर लेनी है। सिटी सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको यहाँ पर आपका फर्स्ट नेम, लास्ट नेम डाल देना है, मोबाइल नंबर डाल देना है, ईमेल आईडी डाल देनी है। आपको यहाँ पर बताना है जिस घर में आप रहते हैं आपके खुद का या फिर किराए का है। नीचे कंपनी का नाम डालने के बाद आपने गेट क्यूटो पर क्लिक करना है। जैसे आप गेट क्यूटो पर क्लिक करेंगे उसके बाद गाइस आपका एक बार तो मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा, आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई कर लेना है। वेरीफाई करने के बाद गाइज उसके बाद आपको इंस्टेंटली ऑफर दे दिया जाएगा। अगर आप loan लेने के लिए एलिजिबल होते हैं, आपके एलिजिबिलिटी के हिसाब से, आपकी सैलरी के हिसाब से अगर आपको ऑफर मिलता है, जिस बैंक और जिस प्राइवेट फाइनेंस कंपनी का सबसे कम interest हो उस प्राइवेट फाइनेंस कंपनी या फिर उस बैंक में आपने loan के लिए अप्लाई कर लेना है, ठीक है। तो गाइज आपको क्या करना है, जैसे गेट क्यूटो पर आप क्लिक करेंगे आपको ऑफर मिलेगा, जितना भी आपको ऑफर मिले उतने loan के लिए आपने अप्लाई कर लेना है। loan अप्लाई करने के लिए आपको कंप्लीट करनी होगी अपनी एप्लीकेशन, जिसके अंदर आपको अपनी पर्सनल डिटेल, एम्प्लॉयमेंट डिटेल, अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने होंगे और अपनी loan एप्लीकेशन सबमिट कर देनी होगी। उसके बाद क्या होगा गाइस, जब आप अपनी loan एप्लीकेशन यहाँ पर सबमिट कर देंगे, loan एप्लीकेशन सबमिट करने के बाद आपकी जो loan एप्लीकेशन है ये उस बैंक के अंदर दे देंगे जिस बैंक में आप loan के लिए अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद गाइस क्या होगा, बैंक आपकी जो एप्लीकेशन है वो रिव्यू करेगा, आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह वेरीफाई करेगा। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह वेरीफाई हो जाते हैं, आपकी वेरिफिकेशन करेगा आपके पास कॉल करने के बाद, और आपकी वेरिफिकेशन हो जाती है, आपको अप्रूव मिल जाता है, तो भाई तकरीबन एक से दो दिन के अंदर आपकी loan अमाउंट आपके बैंक के अंदर आपको मिल जाएगी ई साइन एग्रीमेंट वगैरह करने के बाद, ठीक है। तो गाइस मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गया हो किस तरीके से आपने loan के लिए अप्लाई करना है। डॉक्यूमेंट्स वगैरह मैंने आपको यहाँ पर बता दी, एलिजिबिलिटी मैंने आपको यहाँ पर बता दी, फ्री में सिबिल स्कोर कैसे चेक करना वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक कर देना, कुछ समझ में आए कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले एक नए वीडियो के साथ। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.